हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे, हर हर महादेव। इतने दिनों के बाद बना रही हूँ ब्लॉग क्योंकि कंटेंट की पड़ती है कमी। तो आज इतनी सारी मिर्चें किचन गार्डन में लगी हुई है, इसको सुखाने के लिए उतारना है। तो चलते हैं एक सेटिस्फाइंग मिर्ची पिकिंग करते हैं, यानी कि चिल्लीज पिकिंग। और इसको पिक करना एक बहुत ही सेटिस्फाइंग एक्सपीरियंस होता है, जो कि मैंने बहुत मज़े से लिया है। इतने सारे पौधे थे, उन पे मिर्चें बहुत सारी थी, क्योंकि बहुत दिनों से क्या किया था हमने, मिर्चें उतारी नहीं थी। तो फिर थोड़ी थोड़ी करके और इतनी धूप में मैंने निकाल ली है मिर्चें, और कुछ तो हरी भी निकल रही थी कुछ इस तरह से, और सब मैंने निकाल ली और एक थाली में डाल रही हूँ। और ये मिर्चें का कलर कितना सुंदर दिखता है। ब्लॉग रोज़ रोज़ मैं नहीं डाल पाती क्योंकि ना तो मैं अच्छे से शूट कर पाती हूँ और ना ही एडिट कर पाती हूँ। कभी-कभी शूट कर लेती हूँ और एडिट नहीं हो पाता है। तो चलिए देखिए किस तरह से पिकिंग हो रही है। और हर कोई मिर्चें ले लूँगी मैं, जो बिल्कुल हरी है वो नहीं लूँगी, और जो बस अभी पकना शुरू ही है वो भी नहीं ले रही हूँ। जो सबसे ज़्यादा पकी हुई मिर्ची है उसी को ले रही हूँ और उसको धूप में लगा के रख देंगे, थाली में डाल के धूप में रखेंगे और फिर थोड़े दिनों बाद सूख जाएगी। बारिश के मौसम के आने से पहले पहले ही हम क्या करेंगे, इसको पीस कर एक डब्बे में, एयर टाइट डब्बे में डाल करके रख लेंगे, जिससे वह ख़राब नहीं होगी और बारिश का मौसम अच्छे से निकल जाएगा। देखिए कितना सेटिस्फाइंग लग रहा है ये व्यू। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे और प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो अभी बस थोड़ी सी ही बची है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा सेटिस्फाइंग है। मुझे अच्छा तो नहीं लगता मिर्चें उतारना, लेकिन कभी-कभी कोई और ना उतारे तो फिर मुझे उतारने पड़ते हैं, और उतारना अच्छा नहीं लगता है, उतारते हुए देखना ज़्यादा अच्छा लगता है। आज तो मैं सारे के सारे पेड़ जो कि है मिर्ची के पौधे छोटे-छोटे सब खाली करने वाली हूँ।
हो गए हैं सारे पेड़ पौधे मिर्ची के खाली। और लास्ट में please like, share and subscribe.